अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत होंगे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत अहम होने वाला है। मैं आज के टॉपिक में बताऊंगा सऊदी में आप लोग क्या, आप लोगों को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, जिससे आपको सऊदी अरब में कोई परेशानी, कोई दिक्कत ना हो। और कोई दिक्कत या कोई परेशानी हो तो आप क्या क्या कर सकते हैं, क्या तरीका अपना सकते हैं अपने साथ कि आपको जो परेशानी हो रही हो उसका सोल्यूशन मिल जाए। सारा डिटेल आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। बहुत कुछ है आप बताने के लिए, आप ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा वीडियो को पूरा लास्ट तक, ताकि आपको हर एक इन्फॉर्मेशन की जानकारी अच्छे से मिल सके। तो जैसा कि आपको पता है, मैं अपने हर वीडियो में कमेंट का जवाब देता हूँ, कुछ ना कुछ कमेंट का जवाब देता हूँ। अगर आप लोग बोर हो रहे हो, अगर आप लोगों को कमेंट का जवाब नहीं चाहिए, अगर आप लोग इस ऐसा करने से मेरे आप लोगों को बोरिंग हो रही हो तो आप बोल दीजिएगा, तो मैं बिल्कुल कमेंट का जवाब मैं वीडियो बना के नहीं दूंगा उसका मैं, या फिर उसका एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा, या तो फिर मैं कोशिश करूंगा कि कमेंट का जवाब मैं टाइपिंग करके ही दे दूं आपको कमेंट में ही। तो कमेंट का जवाब कमेंट में थोड़ा सा मुश्किल होता है, लोगों को अच्छे समझ में नहीं आता है, और इस तरह से वीडियो में देने से लोगों को समझ में आ जाता है। अब आपके ऊपर है, आप क्या बोल रहे हैं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहला कमेंट मैं ले रहा हूँ, जैसा कि इनका नाम नहीं, इनका कोई चैनल ही है, गेम गेम टिप ऐसे कोई चैनल है इनका। इन्होंने कमेंट किया है कि भाई मैं सऊदी आया हूँ और मेरा कफील ठीक नहीं है, अब क्या करना चाहिए। तो भाई जैसा बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनका कफील अच्छा नहीं होता है, वो लोग परेशान हो जाते हैं। तो भाई अगर आप काम करना चाहते हैं अपने कफील के पास तो काम आप कर सकते हैं, ज़बरदस्ती कफील आपको काम नहीं करवा सकता, ठीक है ना। अगर आप इंडिया वापस जाना चाहते हैं, आपके हालात ठीक हैं, तो आप इंडिया वापस चले जाइए। उसको बोलिए भाई मेरा इकामा वगैरह मत बनाओ, क्योंकि तीन महीने का ही ट्रायल पीरियड होता है, तीन महीने के अंदर वो आपका इकामा नहीं बनाएगा, वो आपको इंडिया वापस भेज देगा अगर आप उसको कहेंगे तो। अगर परेशानी ज़्यादा है, अगर आपका इकामा बन गया है तो आप उसको बोलिए कि भाई मेरा तो कफाला कर दे या तो फिर मुझे फाइनल एग्जिट बोल दे। लेकिन अगर आपके घर पे परेशानी है तो भाई परेशानी तो सहनी पड़ेगी, या तो फिर आप मुझे मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मेरा whatsapp group का लिंक है, उसी का मैं एडमिन हूँ, आप लोगों से पहचान लेंगे। मेरे डायरेक्ट मेरे व्हाट्सएप नंबर मैसेज कीजिए, मैं कुछ ना कुछ तरीका आपको बताऊंगा। ऐसे यूट्यूब पे पूरा चीज़ मैं आपको नहीं बता सकता। उसके बाद दूसरा कमेंट आया है मेरे पास, शेख खालिद का आया है, बोलने भाई मेरा मेडिकल हो गया है बट मोफा नंबर नहीं आया है, सोलह दिन हो गया है, अभी तक मोफा अपडेट नहीं हुआ, कितना लेट है, प्लीज़ एनी वन टेल मी। तो भाई मैं आपको बता देता हूँ, जब आपका मेडिकल हो जाता है, मेडिकल जब फिट हो जाता है तो उसके अगले दिन ही बहुत सारे एजेंट क्या जैसे सबमिशन के लिए भेजेंगे आपका मोफा बनाकर उसको ऑनलाइन कर देंगे। लेकिन बहुत सारे एजेंटों के पास वीज़ा नहीं होता है, लेकिन बस मेडिकल करा कर रख लेते हैं और पैसे ले लेते हैं और आपका मोफा नहीं करते हैं या फिर visa stamping नहीं करते हैं। आप खुद सोचिए, सोलह दिन में आपका visa stamping हो जाना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन आपके एजेंट के पास वीज़ा नहीं होगा। आप टाइम वेस्ट मत कीजिए, आप जिस आप कहीं और भी ट्राई करते रहिए, क्योंकि आपका मेडिकल फिट है तो आप कहीं और भी ट्राई करते रहिए, क्या पता आपको कहीं और जॉब मिल जाए, किसी और ऑफिस में किसी और एजेंट के पास वैकेंसी हो उस टाइप का, जो जिस, जिसका आपने मेडिकल करा है उस टाइप का अगर वैकेंसी होगा तो आप वहाँ पे ट्राई करके आप अपना visa stamping करवा लीजिए, नहीं तो धीरे धीरे आपका मेडिकल एक्सपायर हो जाएगा, फिर आपको दोबारा मेडिकल कराने की ज़रूरत पड़ सकती है, ठीक है भाई। उसके बाद मेरे पास तीसरा कमेंट आया शिव कुमार का। शिव कुमार भाई लिखते हैं, सर मेरा मेडिकल अनफिट ऑनलाइन भी हो गया है, ऑनलाइन से कब तक हटता है और दोबारा मैं कब करवा सकता हूँ मेडिकल? तो भाई जब आपका गम का मेडिकल ऑनलाइन हो गया है, रिपोर्ट अनफिट है, तो आपको छः महीना वेट करना पड़ेगा। छः महीने के बाद वो हटेगा नहीं ऑनलाइन से, वो सो ही करेगा, लेकिन छः महीने के बाद आप दोबारा मेडिकल करा सकते हैं। जब आप अपॉइंटमेंट बुक करेंगे तो ऑटोमेटिक हट जाएगा छः महीने के बाद। कुछ लोगों का तीन महीने में भी हो जाता है, लेकिन छः महीने का रूल है। और अगला जो कमेंट आया मेरे पास वो आया है मोहम्मद राजा का, बोलते हैं भाई मुझे सऊदी अरबिया जाने के लिए गम का मेडिकल कराया था तो मेरा मेडिकल अनफिट हो गया आँख की वजह से। तो भाई जब मुझे अब भाई जान मुझे बताइए मैं सऊदी जा सकता हूँ या नहीं, या अदर कंट्री भी जाने के लिए या जाने के लिए हूँ, या प्लीज़ भाई रिप्लाई दीजिए, अनफिट मेडिकल नेट पे शो नहीं कर रहा। तो भाई जब आपका अनफिट मेडिकल शो नहीं कर रहा तो आपके मैं खुल के बोल रहा हूँ, आप सेटिंग करके जा सकते हैं, क्योंकि बस यही एक रास्ता है आपके पास कि आप सेटिंग कर लो और चले जाओ। क्योंकि आँख में अगर जो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है यहाँ सऊदी अरब में आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि आँख की चेकिंग नहीं होती। लेकिन आँख दोनों आँख थोड़ा सही सलामत होना चाहिए, ऐसा नहीं कि यहाँ का डॉक्टर देखते ही पहचान जाए कि हाँ आपने सेटिंग करके आया हुआ है, ठीक है भाई। अब आते हैं टॉपिक पे, आपको बताता हूँ मैं सऊदी अरब जाने के बाद आपको कौन से काम नहीं करने हैं ताकि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो, ठीक है। तो सबसे पहला चीज़ मैं बता रहा हूँ, अगर आप सऊदी अरब जा रहे हैं, आपका सारा काम ओके हो गया, टिकट ओके हो गया, तो आपको एक काम बहुत ज़रूरी है करना, वो ये है कि आप अपने passport का फ़ोटोकॉपी और अपने visa का फ़ोटोकॉपी, अपने कफील का फिर कंपनी का कोई नंबर हो उसका डिटेल आपको अपने घर पे ज़रूर रख के जाना है, क्योंकि इमरजेंसी में चीज़ काम आ सकती है। और साथ में अपने साथ भी लेकर उसको ज़रूर जाना जा, चले जाइएगा, क्योंकि ये चीज़ हमेशा अपने साथ रखना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना। और इसके बाद से जब आप एयरपोर्ट के बाहर पहुंचेंगे, एयरपोर्ट के, जैसे सऊदी अरब एयरपोर्ट से बाहर निकलेंगे तो बहुत सारे टैक्सी वाले आते हैं, गैर मुल्की भी आते हैं, इंडियन भी आते हैं, पाकिस्तानी भी आते हैं।
सऊदी भी आते हैं, ज़्यादातर टैक्सियाँ भी सऊदी वाले सऊदी वाले लोग ही चला रहे हैं। तो इनमें धोखा हो जाता है कि बहुत सारे टैक्सी वाले क्या करते हैं, passport दो। तो जो लोग अनजान होते हैं, जिनको कुछ मालूम नहीं होता है, वो लोग अपना passport उनको दे देते हैं। लेकिन भाई यहाँ पे आप ये गलती कर रहे हो, आप अपना passport किसी भी टैक्सी वाले को नहीं देना। अगर वो passport मांगे, वीज़ा की कॉपी देखने के लिए मांगे, तो आप अपने मोबाइल में दिखा सकते हैं, या फिर जो फ़ोटो कॉपी आपने करा कर रखी है वो फ़ोटो कॉपी उसको शो कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ कांड हो जाता है कि passport उनको देते हैं, फिर कोई रिगझिग हो जाती है, या फिर वो passport अगर आप लेकर जाएंगे हो सकता है कि आपको नीचे उतारे और आपका passport ही लेकर चला जाए, जिससे आपको परेशानी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। या फिर आप उसके साथ में जा रहे हो, passport आप उसको दे रखे हो, आप वहाँ पहुँच गए, पहुँचने के बाद आप नीचे उतरे और passport लेकर वापस चला गया टैक्सी वाला, तो इसमें आपको दिक्कत और परेशानी हो सकती है। तो passport आपको किसी को नहीं देना चाहिए विदेश में, क्योंकि ये आपका अहम जो डॉक्यूमेंट है, सबसे अहम डॉक्यूमेंट है। passport से ही आपका सारा काम होने वाला है। तो आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप लोग passport जब सऊदी अरब में किसी को ना दें, यहाँ तक कि कंपनी और कपिल को भी देने की मनाही है गवर्नमेंट के तरफ से, ठीक है। अगर कपिल या कंपनी भी मांगे उसको भी आपको नहीं देना चाहिए। और इसके बाद अगर आप सऊदी अरब में काम करने के लिए आ रहे हैं तो आपको तीन महीना बहुत होशियार होना पड़ेगा, बहुत मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि तीन महीना ट्रायल पीरियड होता है। अगर तीन महीने के अंदर कपिल या कंपनी को आप पसंद नहीं आए तो आपको वापस इंडिया भी भेज सकता है। तो आप तीन महीना थोड़ा मेहनत करेंगे, तीन महीने आपको बहुत परेशानी होगी, क्योंकि आप लोगों को भी पता है जो भी जो लोग भी नया वीज़ा पर सऊदी अरब आते हैं उन लोगों को तीन महीना ज़्यादातर जानबूझ के बहुत सारे कपिल जानबूझ के परेशान करते हैं। ये देखते हैं, ट्राई लेते हैं कि बंदा कैसा है, काम करने लायक है कि नहीं, ये टिक पाएगा सऊदी में कि नहीं टिक पाएगा। लेकिन आपको जब तक आपका इकामा ना बने तब तक आपको टिक कराना पड़ेगा। उसके बाद भी कपिल अगर परेशान करे तो आप उसको समझा सकते हैं या फिर उसके खिलाफ शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं, जिससे आप कोई सबूत इकट्ठा करके जवाजात में जा सकते हैं, वहाँ से आपको सबूत दिखाने के बाद नकल कफाला भी कहीं ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद से बहुत सारे लोग वीपीएन चलाते हैं सऊदी अरब में। वीपीएन दो तरह के हैं, एक तो वीपीएन चलाते हैं लोग नेट के वजह के, के लिए, और कुछ लोग चलाते हैं गंदी वीडियो देखने के लिए। इन दोनों के लिए भी वार्निंग मैं दे रहा हूँ आप लोगों को, सुधर जाइए भाई, आप ये काम बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि सऊदी अरब में दोनों चीज़ बैन है, चोरी चोरी के चलाते हैं लोग। आप अपने मोबाइल में ये चीज़ बिल्कुल रखे भी ना, क्योंकि अगर बाई चांस अगर चेकिंग हो गई आपकी मोबाइल, क्योंकि चेकिंग का कोई ठिकाना नहीं है किस वक्त कब चेकिंग चालू हो जाए। अगर आपको चेकिंग चालू अगर आपके मोबाइल में ये चीज़ें मिल गई तो समझिए आपकी बख्शाइश नहीं होगी, आपको वापस रिपोर्ट किया जाएगा और दोबारा कभी सऊदी अरब में बैन भी कर दिया जा सकता है। तो आप लोग एहतियात रखें, आप लोग करें ये काम, देखें, लेकिन अपने रूम के अंदर जब बाहर जाएं तो सारा डिटेल अपने मोबाइल से उसको डिलीट कर दें, ताकि अगर पुलिस के हाथ में आपका मोबाइल आए तो उसको कोई डिटेल कोई भी सबूत उसके हाथ में ना मिले आपके खिलाफ, ठीक है ना। तो होशियार रहिए, सऊदी अरब में काम करने के लिए आए हैं, मेहनत कीजिए, काम कीजिए, फिर अपने मुल्क चले जाइए, आराम से जाइए, आराम से, क्योंकि कभी भी रास्ता बंद नहीं करना चाहिए कहीं का भी, ठीक है ना। ताकि इस हिसाब से जाइए सऊदी अरब से कि आप दोबारा सऊदी अरब में एंट्री कर लो, क्योंकि परेशानी कभी बोल कर नहीं आती भाई, परेशानी की वजह से आपको फिर दोबारा सऊदी अरब आना भी पड़ सकता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।